आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे मैथ। दोस्तों अगर आप मैथ्स में कमज़ोर छात्र हैं तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों मैं कमज़ोर छात्रों को इस चैनल पे विशेष रूप से पढ़ा रहा हूं, एकदम बेसिक से। एकदम बेसिक से कहने का मतलब है दोस्तों जीरो लेवल से पढ़ा रहा हूँ और दोस्तों चैप्टर वाइज पढ़ा रहा हूँ। दोस्तों जब यहाँ पे आपके मैथ के सारे चैप्टर समाप्त हो जाएंगे तो दोस्तों आप परीक्षाओं में जब बैठेंगे तो आप भी मैथ के प्रश्नों को दोस्तों बिना पेन उठाए सेकेंडों में सॉल्व करने लगेंगे। दोस्तों ये बेसिक मैथ है, अभी बेसिक मैथ शुरू किया हूं। ये बेसिक मैथ का दोस्तों ये पांचवा पार्ट है, चार पार्ट मैं पहले अपलोड कर चुका हूं। उन चार पार्ट को दोस्तों आप नहीं देखे हैं तो उसका लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उन चार पार्ट को पहले देख लीजिए दोस्तों, उसके बाद ये पांचवा पार्ट देखिएगा। दोस्तों इस पांचवें पार्ट में हम क्या सीखेंगे, दशमलव भिन्न क्या की होता है, दशमलव भिन्न का तुलना कैसे किया जाता है, दशमलव भिन्न का जोड़ घटाना गुणा भाग कैसे किया जाता है, दशमलव भिन्न से रिलेटेड दोस्तों जितने भी कॉन्सेप्ट होंगे इस वीडियो में आपके क्लियर हो जाएंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं बेसिक मैथ का पांचवा पार्ट। देखिए दोस्तों इस पांचवें पार्ट में हम क्या देखेंगे, दशमलव भिन्न। देखिए दशमलव भिन्न क्या होता है, दशमलव भिन्न को इंग्लिश में दोस्तों क्या बोला जाता है, डेसिमल फ्रैक्शन। क्या बोला जाता है, डेसिमल फ्रैक्शन बोला जाता है। यहाँ पे दोस्तों आप धीरे धीरे अच्छे से सारी चीजें समझते हुए चलिए। बेसिक चीजें क्या होती है दोस्तों, जब बेसिक आपकी कंप्लीट हो जाएंगी तो उसके बाद मैं आपको दोस्तों चैप्टर वाइज मैथ पढ़ाऊंगा। और दोस्तों ये सारी चीजें जब बेसिक आपको समझ लेंगे तो जब चैप्टर वाइज मैथ पढ़ेंगे तो वहां पर दोस्तों जब कैलकुलेशन होगी तो वहां पर आपको कंफ्यूजन नहीं होगी, क्योंकि ये सारी कंफ्यूजन आपकी यहीं पे दूर हो जाएंगी। ये सारी चीजें दोस्तों आपको बता दूं, किसी कोचिंग संस्था संस्था में आपको ये सारी चीजें नहीं बताई जाती है बेसिक चीजें, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये सारी चीजें बता दूं ताकि आपको आगे चल के प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो इसलिए आप अच्छे से दोस्तों धीरे धीरे समझते हुए चलिए। देखिए दशमलव भिन्न क्या होता है, ऐसे भिन्न जिसका हर दस की घात के रूप में होता है उसे दशमलव भिन्न कहते हैं। दस की घात के रूप में होता है उसका हर, उसे क्या बोला जाता है दोस्तों, दशमलव भिन्न। जैसे दशमलव दो है, दशमलव दो को हम क्या लिख सकते हैं, दो बटा दस लिख सकते हैं, यानी कि इसका हर क्या है दोस्तों, दस के पावर वन में है। दशमलव जीरो सेवन, समझिएगा, दशमलव जीरो सेवन को हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, सात बटा सौ लिख सकते हैं। अभी आगे आपको सारी चीजें समझाऊंगा कैसे होता है ये सारी चीजें, यहाँ पे थोड़ी सी समझ लीजिए, ठीक है। सात बटा सौ लिख सकते हैं, सात बटा सौ का मतलब क्या होता है, सात बटा दस के पावर दो। सौ का मतलब क्या होता है दोस्तों, दस का स्क्वायर क्या होता है, दस का स्क्वायर सौ ही होता है ना, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, दस के पावर दो, यानी कि सात बटा दस के पावर दो।
दशमलव एक दो पाँच, यहाँ पे समझिएगा दोस्तों, इसको हम क्या पढ़ेंगे दोस्तों, दशमलव एक दो पाँच है ना, ये ये दशमलव एक सौ पच्चीस आप इसे दोस्तों नहीं पढ़ेंगे, दशमलव एक सौ पच्चीस नहीं पढ़ेंगे, अभी सीख लीजिए। दशमलव के बाद दोस्तों ये जो दशमलव आपको दिख रहा है, इसके बाद जो संख्या होती है ना, हम एक एक संख्या को पढ़ते हैं। जैसे दशमलव एक सौ पच्चीस है ना, तो हम इसको दशमलव एक सौ पच्चीस नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, दशमलव एक दो पाँच ऐसे पढ़ेंगे, ये शुद्ध होता है, ठीक है। तो पढ़ने का तरीका भी आप सीख गए होंगे। तो इसे हम क्या पढ़ेंगे दोस्तों, इसे आप क्या पढ़ेंगे, दशमलव एक दो पाँच को हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, एक सौ पच्चीस बटा दस का पावर तीन, दस का पावर तीन का मतलब क्या, एक हजार, ठीक है, दस का पावर तीन का मतलब एक हजार। आगे अभी आपको समझा रहा हूं, समझिएगा थोड़ा सा, अभी उसके बाद से दो सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी। देखिए नोट एक है, क्या चीज है नोट कह रहा है, दशमलव के बाद किसी भी संख्या के दाहिनी ओर शून्य का कोई महत्व नहीं होता है। दशमलव के बाद, ठीक है, दशमलव के बाद किसी भी संख्या के दाहिनी ओर शून्य का कोई महत्व नहीं होता है। कहने का मतलब है दोस्तों, दशमलव ये सात है ना, लिखा है ना, इसको हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, इसका बराबर ही हो जाएगा दशमलव सात जीरो। सात के बाद आप कितना हो जीरो लगाएं उसका कोई मतलब नहीं है, दशमलव सात ही उसे पढ़ेंगे। इसे क्या है, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, दशमलव सात के बराबर ये भी है दशमलव सात जीरो जीरो, इसका मतलब ही हो गया दशमलव सात बराबर इसके बाद कुछ उतना हो जीरो हो जाए दोस्तों, उसका कोई महत्व नहीं होता है। दशमलव सात है ना, इसे दशमलव सात, इसके बाद इतना जीरो है, इसका मतलब कोई नहीं, दशमलव सात ही पढ़ेंगे इसे, ठीक है। जीरो जीरो जीरो, दशमलव के बाद कोई अंक आ गए, उसके बाद पीछे कितना हो जीरो लग जाए उसका कोई महत्व नहीं होता है। ये चीजें दोस्तों आप ध्यान रखेंगे। ये नहीं दोस्तों आप सोचने लगेंगे ये जो दशमलव सात है ये इससे क्या है दोस्तों, छोटा है, ये नहीं सोचेंगे कि ये दशमलव सात के पीछे इतना जीरो है तो ये बड़ा हो जाएगा और ये छोटा हो जाएगा, नहीं, ये सारे जो संख्याएं दी गई हैं सभी आपस में बराबर है, कहने का मतलब ये है। तो इस बात का दोस्तों आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट चीज देखिए दोस्तों, अगला क्या है दोस्तों, अगला आप कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर कर लीजिएगा, दशमलव भिन्न की तुलना करना। दशमलव भिन्न की तुलना कैसे की जाती है, दशमलव भिन्न यानी कि कौन दशमलव संख्या बड़ा है, कौन दशमलव भिन्न छोटा है। ऐसे यदि दशमलव बिंदु के बाईं ओर पूर्णांक आपस में बराबर हैं तो जिस संख्या के पहले बड़ा अंक आएगा वो संख्या बड़ी होगी, ठीक है। कहने का मतलब क्या है दोस्तों, एग्जाम्पल देखिए थोड़ा सा, अभी आपको क्लियर हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, दस क्या है, सात दशमलव जीरो एक, क्या है दोस्तों, सात दशमलव जीरो एक, और ये है दोस्तों सात दशमलव जीरो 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 नौ चार तीन पाँच। क्या है दोस्तों, ये सात दशमलव जीरो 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 नौ चार तीन पाँच है।
तो इस दोनों में बड़ा कौन है? तो ये नहीं देखेंगे दोस्तों ये इतना बड़ा लिखा है तो ये बड़ा हो जाएगा, नहीं ये बड़ा नहीं है, ठीक है। कैसे ये बड़ा नहीं है समझिएगा। ये सात तो ये सात क्या है, दोनों तरफ क्या है दोस्तों, बराबर है, सात सात बराबर है। उसके बाद क्या है, यहाँ पे भी दशमलव है, यहाँ पे भी दशमलव है। उसके बाद देखिए जीरो यहाँ पे है तो यहाँ पे भी जीरो है। उसके बाद यहाँ पे क्या है दोस्तों, एक है। उसके बाद यहाँ पे क्या है, जीरो है। तो एक बड़ा होता है कि जीरो बड़ा होता है? पहले किसमें एक आया है, इसमें पहले एक आया है ना, यहाँ पे एक, इसमें, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ये बड़ा हो जाएगा। बड़ा का सिंबल क्या होता है दोस्तों, ये बड़ा का सिंबल ऐसे होता है, देखिएगा ये जो सिंबल है ये बड़ा का होता है, ऐसे होता है बड़ा का, यानी कि जिस तरफ मुंह खुला रहेगा इसका वो बड़ा हो जाएगा। यानी कि ये क्या है दोस्तों, बड़ा है, और ये क्या है दोस्तों, छोटा है। यहाँ पे समझ लीजिए अगर जो मुंह इधर खुला रहेगा तो ये बड़ा हो जाएगा और ये जिधर पीछे वाला सिर है वो छोटा हो जाएगा। अगर जो मुंह ऐसे खुला है तो इधर वाला क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, और इधर वाला क्या हो जाएगा, छोटा। बड़ा छोटा का सिंबल दोस्तों समझिएगा क्या हो जाएगा दोस्तों, इधर मुंह खुला है तो ये क्या हो जाएगा, पांच बड़ा हो जाएगा किससे, दो से, ठीक है। यानी कि जिधर मुंह खुला रहेगा वो बड़ा होता है, ठीक है। तो बड़ा छोटा का सिंबल भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्या है दोस्तों, अगला देखिए, अगला में तुलना आपको करना है। अगला संख्या दिया गया है दोस्तों पच्चीस दशमलव जीरो जीरो सात पाँच और पच्चीस दशमलव जीरो दो, इसमें कौन बड़ा है? तो ये यहाँ देखेंगे दोस्तों पच्चीस दशमलव तक तो पच्चीस दशमलव तक तो सेम है। उसके बाद यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे भी जीरो है, उसके बाद यहाँ पे जीरो है और यहाँ पे दो है। अब बताइए दोस्तों जीरो बड़ा होता है कि दो बड़ा होता है? आप बोलेंगे दो बड़ा होता है। तो कौन संख्या बड़ी हो जाएगी दोस्तों? ये वाली बड़ी हो जाएगी, पच्चीस दशमलव जीरो दो बड़ी हो जाएगी और पच्चीस दशमलव जीरो जीरो सात पाँच क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। समझिएगा। तो ये जो सिंबल इधर के तरफ बना है तो कौन संख्या बड़ा हो जाएगा, ये बड़ा हो जाएगा। क्यों बड़ा हो जाएगा? क्योंकि पहले इसमें संख्या आ गया है और इसमें क्या है, जी, जीरो है। उसमें भले ये नहीं कहेंगे कि ये बड़ा दिख रहा है तो बड़ा हो जाएगा, नहीं, जिसमें पहले दशमलव के बाद संख्या आएगा वो संख्या क्या हो जाएगी दोस्तों, बड़ी हो जाएगी। तो ये कौन सा इसमें बड़ा हो गया, ये दूसरा वाला इधर वाला बड़ा हो गया, यानी कि इसका सिंबल कैसे हो जाएगा दोस्तों, ये यानी इस तरफ मुंह खुला है तो ये बड़ा हो गया, ठीक है। इसको ऐसे कर देंगे। नेक्स्ट देखिएगा और क्लियर हो जाएगा। पांच दशमलव तीन दो सात, पांच दशमलव तीन दो सात, इसको पांच दशमलव तीन सौ सत्ताईस नहीं पढ़ेंगे, अभी आपको समझा चुका हूं ना, क्या पढ़ेंगे, पांच दशमलव तीन दो सात और ये है पांच दशमलव तीन दो चार सात नौ। देखने में तो दोस्तों ये आपको बड़ा लग रहा होगा, लेकिन ये बड़ा है नहीं। क्यों नहीं है, हम तुलना करेंगे। कैसे तुलना करेंगे, ये पांच इधर भी है, पांच इधर भी है, दशमलव यहीं पे है एक अंक के बाद दशमलव यहाँ पे भी है, यहीं पे है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्या है, तीन है, यहाँ पे तीन है, यहाँ पे भी तीन है, यहाँ पे दो है, यहाँ पे भी दो है, यहाँ पे क्या है दोस्तों सात है, यहाँ पे चार है। अब बताइए सात बड़ा होता है कि चार बड़ा होता है? आप बोलेंगे दोस्तों सात बड़ा होता है। तो इसमें सात पहले संख्या बड़ा आ गया तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ये वाला बड़ा हो जाएगा, ये वाला आपका बड़ा हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा दोस्तों, छोटा हो जाएगा। तो पांच दशमलव तीन दो सात ये बड़ा है और ये क्या है दोस्तों, पांच दशमलव तीन दो चार सात नौ ये छोटा है। तो आप तुलना करना सीख गए होंगे कि दोस्तों दशमलव की कैसे भिन्न की तुलना की जाती है और कौन बड़ा होता है कौन छोटा होता है, ये चीजें आप दोस्तों सीख गए होंगे। मैं उम्मीद करता हूं अच्छे से आप सीख रहे हैं। नेक्स्ट देखिएगा दोस्तों अगला क्या है। अगला देखिए थोड़ा सा एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन भी इस पे बनते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, नीचे दी गई दशमलव भिन्न को आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। पहले तो आप समझ लीजिए दोस्तों आरोही क्रम क्या होता है। आरोही क्रम दोस्तों किसे कहा जाता है? आरोही होता है, एक होता है अवरोही क्रम, ठीक है। तो आरोही क्रम किसे कहा जाता है दोस्तों? आरोही क्रम का मतलब होता है एसेंडिंग ऑर्डर, संख्याओं के बढ़ते हुए क्रम को आरोही क्रम कहते हैं। आरोही क्रम में बिल्कुल बाईं ओर सबसे छोटी संख्या लिखी जाती है और सबसे दाहिनी ओर सबसे बड़ी संख्या लिखी जाती है। कहने का मतलब है दोस्तों अगर संख्या मान ले यहाँ पे सात है, पाँच है, दस है और दो है, इसको आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है, ठीक है। तो आरोही क्रम का मतलब क्या बताया दोस्तों, बढ़ते हुए क्रम में, यानी कि पहले क्या हो जाएगा, सबसे छोटा संख्या दो, उसके बाद क्या हो जाएगा दोस्तों, उसके बाद हो जाएगा पांच, ऐसे ऐसे सिंबल बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद पांच से बड़ा कौन है दोस्तों, सात है, तो ये हो जाएगा सात। उसके बाद बड़ा संख्या कौन है दोस्तों, उसके बाद दस है, तो दस, ठीक है। आरोही क्रम को ऐसे व्यवस्थित किया जाता है। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप आरोही क्रम को समझ गए होंगे। और अवरोही क्रम क्या होता है, ठीक है, अवरोही क्रम क्या होता है दोस्तों, घटते हुए क्रम को क्या बोला जाता है, अवरोही क्रम, यानी कि संख्याओं के घटते हुए क्रम को अवरोही क्रम कहते हैं। अवरोही क्रम में बिल्कुल बाईं ओर सबसे बड़ी संख्या लिखी जाती है और बिल्कुल दाहिनी ओर सबसे छोटी संख्या लिखी जाती है। अगर जो दोस्तों इन्हीं संख्याओं को मैं कहूं आप अवरोही क्रम में लिखिए तो कैसे लिखेंगे दोस्तों, अवरोही मतलब घटते हुए। पहले आप लिखेंगे दोस्तों क्या, दस, उसके बाद क्या हो जाएगा दोस्तों, उससे छोटा क्या हो जाएगा सात, उसके बाद उससे छोटा क्या हो जाएगा पांच, उसके बाद उससे छोटा क्या हो जाएगा दो। यानी कि अवरोही क्रम को ऐसे लिखा जाता है। अवरोही क्रम मतलब पहले बड़ी संख्या उसके बाद छोटी छोटी ऐसे करते हुए। अवरोही मत और आरोही मतलब क्या होता है दोस्तों, आरोही मतलब होता है बढ़ते क्रम, पहले छोटी संख्या। ये जो नीचे दिख रहा है दोस्तों ये आरोही क्रम में है और ये क्या है, अवरोही क्रम में। मैं उम्मीद करता हूं आरोही क्रम और अवरोही क्रम दोस्तों आप समझ गए होंगे। अब देखिए दोस्तों इस पे जो क्वेश्चन बन रहा है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, नीचे दी गई दशमलव भिन्न को आरोही क्रम में व्यवस्थित करें, यानी बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित करना है। तो यहाँ देखिए दो दशमलव जीरो सात है, यहाँ दो दशमलव पाँच जीरो है, दो दशमलव पाँच जीरो पाँच और दो दशमलव जीरो जीरो सात है। तो इसको हम दोस्तों कैसे आरोही क्रम में व्यवस्थित करेंगे, पहले हम देखेंगे इसमें सबसे छोटा कौन है। तो सबसे छोटा देखेंगे दोस्तों तो ये आपको दिख रहा होगा दो दशमलव जीरो जीरो सात, ये छोटा है, ठीक है, इसको यहाँ लिख लेंगे। उसके बाद दोस्तों कौन है, दो दशमलव जीरो सात, ये वाला है ना दो दशमलव जीरो सात, उसके बाद से इससे बड़ा ये है। उसके बाद से दोस्तों इससे बड़ा कौन है, दो दशमलव पाँच जीरो, दो दशमलव क्या है दोस्तों, ये उससे क्या है बड़ा है, दो दशमलव पाँच जीरो इससे बड़ा है, तो इसको यहाँ लिख लेंगे।
उसके बाद कौन है दोस्तों बड़ा, दो दशमलव पाँच जीरो पाँच, ये क्या है, सबसे बड़ा। तो इसको हम क्या लिख लेंगे, ऐसे लिख लेंगे। तो आरोही क्रम में दोस्तों ऐसे व्यवस्थित किया जाता है। कैसे, तुलना करके। अभी पीछे जैसे बताया ना तुलना कैसे करना है, तुलना आप क्या करेंगे, दशमलव के बाद तुलना करेंगे। दशमलव के बाद तुलना करना भी आपको एक बार और बता देता हूं। देखिए दशमलव के बाद तुलना कैसे की जाएगी, पहले देखेंगे दशमलव के बाद दोस्तों क्या है, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे भी जीरो है, तो ये क्या हो जाएगी दोस्तों, ये सबसे छोटी हो जाएगी। उसके बाद देखेंगे दोस्तों यहाँ पे जीरो है, ठीक है, और ये और किसी में जीरो आपको नहीं दिख रहा होगा, तो उसके बाद से ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ये वाला हो जाएगा बड़ा। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पे फाइव जीरो है, यहाँ पे फाइव जीरो फाइव है, तो बताइए दोस्तों ये फाइव है, यहाँ पे जीरो है, और यहाँ पे भी देखिए फाइव है, जीरो है, फिर फाइव है, तो ये क्या हो जाएगी दोस्तों, उसके बाद ये बड़ा हो जाएगा, उसके बाद क्या हो जाएगा, ये वाला बड़ा हो जाएगा लास्ट में, ठीक है। तो ऐसे तुलना करके क्या करेंगे, आरोही क्रम में व्यवस्थित कर लेंगे। नीचे देखिए दोस्तों दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, दूसरा क्वेश्चन कह रहा है नीचे दी गई दशमलव भिन्न को अवरोही क्रम में व्यवस्थित करें। अवरोही क्रम मतलब आपको अभी बताया अवरोही क्रम क्या होता है, घटते हुए क्रम को अवरोही क्रम कहते हैं। पहले क्या हो जाएगी, सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ी संख्या कौन है दोस्तों, ये है, सबसे बड़ी संख्या ये है ना, सभी संख्याओं को देखेंगे ध्यान से तो ये ये सबसे बड़ी संख्या है। उसके बाद उससे छोटी कौन है दोस्तों, उससे छोटी ये है। आप क्या करेंगे दोस्तों, तुलना करके देखेंगे, अभी जैसे तुलना करना बताया, तो उसके बाद क्या हो जाएगी, ये छोटी हो जाएंगी, और आप ऐसे सिंबल भी बनाते हुए चलेंगे, ठीक है। उसके बाद से दोस्तों इससे छोटी कौन है, तो यहाँ पे देखेंगे ये दो संख्याएं बची है, तो इसमें तुलना करेंगे, दोनों में दो दशमलव दो दशमलव है, इसमें जीरो है तो इसमें भी जीरो है, उसके बाद दोस्तों इसमें जीरो है, इसमें सात है। तो आप बताइए दोस्तों क्या है, कौन बड़ा होगा दोस्तों, तो आप बोलेंगे ये वाला बड़ा हो जाएगा, पहले इसमें सात आया तो ये बड़ा हो जाएगा, और उसके बाद से दोस्तों इससे छोटा कौन हो जाएगा, बचा ये, तो ये वाला हो जाएगा लास्ट में इससे छोटा। तो आरो अवरोही क्रम को कैसे लिखते हैं दोस्तों, सबसे बड़ी संख्या पहले, उसके बाद छोटी, उसके बाद छोटी, ऐसे, ठीक है, यानी बड़ी से स्टार्ट करते हैं छोटी तक जाते हैं, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, अवरोही क्रम। तो दोस्तों अगर जो भिन्न का है दशमलव भिन्न का आरोही क्रम अवरोही क्रम, तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप कंपैरिजन करके अच्छे से लिख लेंगे कैसे, ठीक है, इस प्रकार से, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट देखिए दोस्तों अगला क्या है दोस्तों, अगला है दशमलव भिन्न को जोड़ना और घटाना। क्या है दोस्तों, दशमलव भिन्न को जोड़ना और घटाना। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं, जैसे आप दोस्तों सिंपल जोड़ जोड़ते हैं वैसे ही दशमलव भिन्न को भी जोड़ा जाता है। कहने का मतलब है दोस्तों आपसे मैं कह दूं सत्रह प्लस सोलह जोड़िए, सत्रह और सोलह जोड़िए, तो कैसे जोड़ेंगे दोस्तों, आप इसको कैसे जोड़ते हैं, सात और छह को जोड़ेंगे, सात छह कितना हो जाएगा दोस्तों, तेरह हो जाएगा, और हासिल क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, एक एक ये दो और एक हासिल तीन, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, तैंतीस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, तैंतीस हो जाएगा ना। ये जैसे जोड़े हैं दोस्तों वैसे ही हम दशमलव भिन्न को भी जोड़ते हैं। तो दशमलव भिन्न में ध्यान क्या रखा जाता है दोस्तों, दशमलव के नीचे दशमलव बस रखना है, उसके बाद जोड़ जैसे जोड़ा जाता है वैसे ही जोड़ देंगे। जैसे कहने का मतलब है, पहला एग्जाम्पल ये दिया दोस्तों, सात दशमलव सात जीरो पाँच प्लस पच्चीस दशमलव जीरो तीन प्लस दशमलव जीरो जीरो सात बराबर प्रश्नवाचक चिन्ह, मतलब क्या होगा। तो इसको दोस्तों हम कैसे जोड़ेंगे, जैसे जोड़ जोड़ा जाता है, ठीक है, साधारण जोड़ आप जोड़ते हैं वैसे ही जोड़ेंगे। तो इसको हम ऐसे लिख लेंगे दोस्तों, ये सात दशमलव सात जीरो पाँच, उसके बाद क्या है दोस्तों पच्चीस दशमलव जीरो जीरो तीन, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पाँच है ना, तो यहाँ पे दशमलव के बाद हम यहाँ जीरो बढ़ा लिए हैं, यहाँ पे देखिए जीरो दिया नहीं है, लेकिन क्या करेंगे संख्याओं को बराबर करने के लिए हम जीरो बढ़ा लेंगे, जीरो बढ़ा लेंगे दाहिने और इसका कोई महत्व नहीं होता है, पहले भी बताया हूं, ठीक है। उसके बाद क्या है दोस्तों दशमलव जीरो जीरो सात है, ठीक है, उसके बाद दशमलव जीरो जीरो सात। तो यहाँ पे दोस्तों आप एक चीज का ध्यान रखेंगे, ये जो दशमलव है ना सब दशमलव एक साइज में हो, यानी कि एक सिधाई में हो, दशमलव के नीचे सभी दशमलव लिखेंगे, ठीक है, तभी आप इसको अच्छे से जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे लिख लेंगे, उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों जोड़ेंगे, पांच और सात जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, सात पांच बारह हो जाएगा, बारह का हम यहाँ दो लिख लेंगे, हासिल दोस्तों एक हो जाएगा, एक तीन जोड़ेंगे तो यहाँ चार हो जाएगा, उसके बाद दोस्तों यहाँ हो जाएगा सात में जीरो जोड़ेंगे तो ये सात ही हो जाएगा, उसके बाद दोस्तों ये सात और पांच जोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों बारह का दो हो जाएगा, हासिल एक हो जाएगा, दो एक ये तीन हो जाएगा। तो इसको हम जोड़े तो क्या आ गया दोस्तों बत्तीस दशमलव सात चार दो आ गया, ठीक है। तो जोड़ना भी मैं उम्मीद करता हूं आप सीख रहे होंगे कैसे जोड़ा जाता है। बस कुछ नहीं करना है दोस्तों, दशमलव भिन्न का कभी भी जोड़ा है तो बस दशमलव को एक साइज में रखेंगे, यानी कि दशमलव के नीचे दशमलव लिखेंगे और संख्याओं को लिख लेंगे, और जैसे जोड़ा जाता है दोस्तों सिंपल जोड़ वैसे ही जोड़ देंगे। तो इसका आंसर ये आ गया। नेक्स्ट वाला देखिए दोस्तों और क्लियर हो जाएगा। दूसरा एग्जाम्पल में क्या है दोस्तों सैंतीस दशमलव जीरो जीरो पांच प्लस दशमलव जीरो जीरो आठ, ठीक है। अब प्लस क्या है दोस्तों एक दशमलव सात जीरो सात है ना। इसको हम कैसे जोड़ेंगे दोस्तों, इसको भी हम वैसे ही जोड़ेंगे, बराबर प्रश्नवाचक चिन्ह पूछा यानी क्या होगा, तो इसको भी हम क्या करेंगे दोस्तों सैंतीस दशमलव जीरो जीरो पांच हम यहाँ क्या किए लिख लिए ना। उसके बाद दशमलव क्या है दोस्तों दशमलव जीरो जीरो आठ, ठीक है, तो इसको भी हम लिख लेंगे दशमलव जीरो जीरो आठ। उसके बाद क्या है दोस्तों वन दशमलव सात जीरो सात है ना, इसे भी ऐसे ही लिख लेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे भी ध्यान रखने वाली चीजें क्या है, हम सभी दशमलव हैं एक सिधाई में रखें, यानी कि दशमलव के नीचे दशमलव रखें, ये चीज आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और संख्याओं जैसे दी है वैसे आप लिख लेंगे। अगर जो जरूरत पड़े, अगर जो कहीं लास्ट में जीरो बढ़ाने की, तो आप जीरो भी बढ़ा लेंगे। दस लास्ट में जीरो बढ़ाने का कोई महत्व नहीं होता है, आप उसको क्या बराबर करने के लिए जीरो बढ़ा भी सकते हैं। जैसे कि ऊपर वाले में यहाँ पे दोस्तों हमने जीरो एक अलग से बढ़ाया था, ठीक है, तो इसका कोई महत्व नहीं होता है, ये बराबर करने के लिए ऐसे कर लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो बढ़ाने की जरूरत नहीं है। अब क्या करेंगे, इसे हम जोड़ेंगे, पांच और आठ क्या हो जाएगा दोस्तों तेरह हो जाएगा, तेरह सात क्या हो जाएगा बीस, बीस का क्या करते हैं जीरो लिख लेते हैं और ये दो क्या हो जाता है हासिल हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ देखेंगे सभी लाइन में जीरो जीरो है तो ये हासिल जो हो जाएगा दो, उसको हम लिख लिए। उसके बाद क्या है दोस्तों जीरो जीरो सात है तो हम जोड़ेंगे तो ये सात ही हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों दशमलव है तो दशमलव के नीचे हम क्या करेंगे दशमलव लगा देंगे, ठीक है। दशमलव के नीचे क्या करेंगे दशमलव लगा देंगे। उसके बाद सात और एक हम जोड़ेंगे, ये तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आठ हो जाएगा, और ये तीन है तो यहाँ पे आ जाएगा तो ये तीन ही हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो गया दोस्तों, इसका आंसर हो गया अड़तीस दशमलव सात दो जीरो। इसका आंसर क्या हो गया, अड़तीस दशमलव सात दो जीरो। क्या दोस्तों ये कठिन है जोड़ना? बिल्कुल आसान है, जैसे आप जोड़ते हैं वैसे ही इसे भी हम जोड़ते हैं दशमलव को भी। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप दशमलव का जोड़ सीख गए होंगे। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला क्या है दोस्तों, अगला है दोस्तों दशमलव का घटाना। दशमलव का घटाया कैसे जाता है दशमलव को, देखिए ये संख्या लिखा है। जैसे दोस्तों हम नॉर्मल जो आपका होता है ना साधारण घटाना घटाते, वैसे ही इसे भी हम घटाएंगे। जैसे आपसे कह दूं दोस्तों, आप क्या करिए दोस्तों, चौदह में से दो घटाइए, तो इसमें कैसे घटाएंगे, चार में से दो घटाएंगे दो हो जाएगा और एक बच गया बारह। ऐसे जैसे घटाते ना ऐसे ही दशमलव को भी घटाएंगे, लेकिन क्या करेंगे, दशमलव जहां होगा दशमलव एक सिधाई में रखेंगे और घटा देंगे। देखिए एग्जाम्पल के रूप में दूसरा ये आपका तीसरा क्वेश्चन है घटाना वाला, सात दशमलव जीरो तीन माइनस दशमलव जीरो जीरो थ्री जीरो सेवन बराबर क्वेश्चन मार्क है, क्या होगा, ठीक है, ये आपको बताना है। तो इसे भी हम क्या करेंगे दोस्तों, वैसे ही घटाएंगे। देखिए ये सात दशमलव जीरो तीन है ना, इसे लिख लिए, और देखिए यहाँ दशमलव है ना जीरो जीरो थ्री जीरो सेवन है ना, इसे भी हम क्या किए लिख लिए। अब ऊपर क्या किया दोस्तों, इतना हम जीरो क्या किए, जरूरत के अनुसार हम बढ़ा लिए हैं, इसका कोई महत्व नहीं है। ये नहीं कि ये संख्या बड़ी हो गई, नहीं, संख्या वही है। यहाँ पे हम क्या किए, बस बराबर करने के लिए ऊपर जीरो इतना आप अलग से अपने तरफ से जोड़ लेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, आप इसको भी वैसे ही घटाएंगे, तो ये जीरो में से सात घटेगा नहीं घटेगा ना, तो ये क्या होगा दोस्तों, इधर वाले से एक हासिल लेगा, तो इधर वाले जीरो है जीरो है, इधर तीन है, तो तीन वाले से एक हासिल ले लेगा तो क्या हो जाएगा दस, दस में से सात घटेगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ये तीन हो जाएगा। अब यहाँ पे जीरो नहीं, यहाँ पे नौ है, नौ में से जीरो जाएगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों, नौ ही हो जाएगा। इधर नौ है, नौ में से दोस्तों तीन जाएगा तो क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। और यहाँ से तो एक हासिल ही लिए थे, तो यहाँ पे तीन की जगह क्या हो जाएगा दो, दो में से जीरो जाएगा दो ही हो जाएगा, और जीरो में से दोस्तों जीरो जाएगा तो जीरो ही हो जाएगा। यहाँ पे देखते चलिए, और दशमलव है यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे भी दशमलव है, दशमलव है, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे दशमलव लिख लेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ सात, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, सात दशमलव जीरो दो छह नौ तीन, इसका दोस्तों आंसर हो जाएगा घटाने के बाद। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस घटाना को भी अच्छे से समझ गए होंगे। नेक्स्ट घटाना देख लीजिए और आपका क्लियर हो जाएगा, कंफ्यूजन सारी दूर हो जाएंगे। देखिए अगला दोस्तों है आपका चौथा है, क्या कह रहा है, तीस दशमलव सात जीरो जीरो तीन माइनस सात दशमलव जीरो वन जीरो नाइन, ठीक है, इसको घटाना है, बराबर प्रश्नवाचक चिन्ह दिया है, क्या होगा। तो इसे हम कैसे घटाएंगे दोस्तों, जैसे आप नॉर्मल यानी साधारण घटाना घटाते हैं वैसे ही इसे भी घटाएंगे।
तो आप पहले क्या करेंगे दोस्तों, बड़ी संख्या को लिख लेंगे। बड़ी संख्या कौन है, तीस दशमलव सात जीरो जीरो तीन। उसके बाद क्या है दोस्तों, ये सात दशमलव जीरो वन जीरो नाइन, इसको हम क्या करेंगे, घटाएंगे। तो घटाने के लिए क्या करेंगे, इसमें भी दोस्तों ये तीन में से नौ नहीं जाएगा तो ये क्या होगा दोस्तों, हासिल ले लेगा। ठीक है, हासिल ले लेगा तो क्या हो जाएगा, तेरह, तेरह में से नौ जाएगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे चार हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ नौ हो जाएगा, नौ में से जीरो जाएगा तो नौ ही हो जाएगा। फिर यहाँ नौ में से एक जाएगा तो क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। यहाँ से तो हासिल ले लिए थे तो सात की जगह क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दशमलव है तो दशमलव लगा लेंगे। उसके बाद दोस्तों तीस में से सात घटा लेंगे तो क्या हो जाएगा, तेईस हो जाएगा। तीस में से जब सात घटा लेंगे क्या हो जाएगा, तेईस। तो इसका दोस्तों आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा तेईस दशमलव छह आठ नौ चार। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आज आप दशमलव का घटाना भी बहुत अच्छे तरीके से सीख गए होंगे और दशमलव का घटाना जब कभी भी परीक्षा में आएगा तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे, जोड़ भी अच्छे से सीख गए होंगे। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट क्या है दोस्तों, दशमलव भिन्न का गुणा। दशमलव भिन्न का गुणा बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसे भी याद रखेंगे दोस्तों कैसे गुणा किया जाता है। देखिए दोस्तों आपके लिए मैं काफ़ी हार्ड वर्क कर रहा हूँ, बहुत अच्छे से ये सारी चीज़ें सिखा रहा हूँ ताकि ये सब सारी चीज़ें दोस्तों आप जब सीख जाएंगे तो कहीं दशमलव का गुणा आ जाए पेपर में तो आप वहाँ पे कंफ्यूज नहीं होंगे, तुरंत गुणा करके आप तुरंत प्रश्न का आंसर दे देंगे। तो आपके लिए दोस्तों मैं बहुत ही हार्ड वर्क कर रहा हूँ और आप दोस्तों भी हार्ड वर्क आप भी कीजिए और खूब अच्छे से क्या कीजिए, एग्जाम की प्रिपरेशन कीजिए और इन सारी चीज़ों को दोस्तों आप रिवाइज कीजिए, कॉपी पेन लेके बैठिए, जो चीज़ नहीं आती है उसको आप नोट कर लीजिए और जो चीज़ नहीं समझ में आती है तो आप उसे कमेंट भी कर दीजिएगा। नेक्स्ट पार्ट में दोस्तों मैं आपको समझा दूंगा। मेरा दोस्तों प्रयास यही रहता है कि मैं हर वो कमजोर छात्र को सिखा दूं मैथ जो मैथ में वीक है और मैथ के प्रश्न सभी कमजोर छात्र अच्छे से सॉल्व करने लगे और सेकेंडों में सॉल्व करने लगे। तो मेरा प्रयास यही रहता है कि आप भी मैथ के प्रश्नों को अच्छे से सॉल्व करें, कुछ ही सेकेंड में भी आप भी प्रश्न को सॉल्व करें। तो इसलिए दोस्तों आप खूब मेहनत से पढ़िए, अच्छे से पढ़िए। देखिए अगला क्या है दोस्तों, दशमलव भिन्न का गुणा। दशमलव भिन्न का गुणा कैसे किया जाता है, देखिएगा यहाँ पे जो चीज है गुणा भी दोस्तों वैसे ही किया जाता है जैसे साधारण गुणा किया जाता है। अगर जो कह दूं दो गुणे तीन, दो गुणे तीन क्या हो जाएगा दोस्तों, छह हो जाएगा। दो गुणे तीन क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा ना, दो गुणे तीन दो तीन छह। ऐसे ही इसका भी गुणा किया जाता है, लेकिन थोड़ा सा चेंज होता है। क्या होता है समझा रहा हूं। दशमलव दो गुणे दशमलव तीन, इसको हम क्या करेंगे दोस्तों, गुणा करेंगे। दो में तीन से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, छह हो जाएगा। अब हम देखेंगे दोस्तों दशमलव के बाद क्या है, दशमलव के बाद एक अंक इधर है, दशमलव के बाद एक अंक इधर है, तो टोटल कितना हो जाएंगे, दो अंक हो जाएंगे। तो हम दशमलव के बाद दो अंक लगा देंगे, यानी दशमलव जीरो सिक्स लिखेंगे। इसे क्या लिखेंगे, दशमलव जीरो छः लिखेंगे। दशमलव दो गुणे दशमलव तीन तो हम क्या लिखेंगे, दशमलव जीरो छः। कैसे लिखे दोस्तों, हमने देखा क्या दोस्तों, यहाँ दशमलव के बाद यहाँ जो दशमलव है इसके बाद कितना अंक है, एक अंक इधर है, इस दशमलव के बाद एक अंक इधर है, यानी दोनों को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, दो अंक। यानी दशमलव के बाद दो अंक लिखना है तो दशमलव छः है, इसके पहले एक जीरो, यानी कि दशमलव जीरो छः इसका हो जाएगा आंसर। ठीक है, अब नेक्स्ट देखिएगा दोस्तों अगला क्या है, अगला एग्जाम्पल है दशमलव दो थ्री, ठीक है, यानी कि दशमलव दो तीन गुणे दशमलव दो, इसे हम गुणा करेंगे। तो इसे भी हम क्या करेंगे दोस्तों, नॉर्मल गुणा कर देंगे, दशमलव भूल जाइए। तेईस गुणे दो क्या हो जाएगा दोस्तों, तेईस गुणे दो हो जाएगा छियालीस, लेकिन दशमलव के बाद यहाँ दो अंक है, यहाँ दशमलव के बाद एक अंक है, ठीक है, यानी दो एक तीन अंक, तो हम तीन अंक के पहले क्या करेंगे दोस्तों, दशमलव लगाएंगे, तो दशमलव लगा दिए, यहाँ दो ही अंक है तो एक जीरो बढ़ा लेंगे, ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, दशमलव जीरो फोर सिक्स। क्या हो जाएगा, दशमलव जीरो फोर सिक्स। ये चीजें आप दोस्तों ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्या है दोस्तों, और भी बड़ा थोड़ा सा आ जाए, अगर जो आ जाए दशमलव जीरो जीरो चार गुणे दशमलव जीरो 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 तीन, इसे हम कैसे गुणा करेंगे, तो इसे भी दोस्तों आप नॉर्मल गुणा कर लीजिए, चार में तीन से गुणा कर लेंगे, चार में तीन से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, बारह हो जाएगा। अब देखेंगे दशमलव के बाद कितनी संख्या है, दशमलव के बाद यहाँ पे तीन संख्या है, यहाँ पे दोस्तों दशमलव के बाद चार संख्या है, तो टोटल कितने संख्या हो गए, सात संख्या। सात संख्या के पहले हमें जीरो लगाना है, तो बारह दो संख्या हो गया, एक जीरो यानी तीन चार पाँच छः, कितना हो गया दोस्तों, छः हो गया, एक और दशमलव लगा लेंगे सात, ठीक है, उसके बाद पहले जीरो लगा लेंगे, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा ये दशमलव zero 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 one two, इसका आंसर हो जाएगा। तो इससे दोस्तों आप क्या सीखे, दशमलव भिन्न का गुणा कैसे किया जाता है, दशमलव भिन्न को ज्यों का त्यों गुणा कर लेंगे और दशमलव के बाद दोस्तों हम देखेंगे कि कितनी संख्याएं हैं, उन संख्याओं को जोड़ के उतना दोस्तों आप क्या करेंगे, आगे जीरो लगा लेंगे, पूरी पूर्ण कर लेंगे, यानी कि पूरा कर लेंगे। यानी कि यहाँ तीन है, यहाँ दशमलव के बाद चार अंक है, यहाँ तीन, सात अंक के पहले दशमलव लगाएंगे, तो यहाँ चार तीन बारह हो गया और पांच हम जीरो बढ़ा लेंगे, तो ये बारह दो अंक हो गया और पांच जीरो सात अंक हो गया, यानी सात अंक के पहले क्या करेंगे, दशमलव लगा देंगे। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों दशमलव का आप गुणा भी सीख गए होंगे। देखिए दशमलव से गुणा से रिलेटेड और भी आता है दोस्तों, दशमलव भिन्न का गुणा से रिलेटेड और क्या बनता है, फैक्ट है, इसे आप याद रखेंगे। देखिए यदि किसी दशमलव भिन्न को 10 के पावर n से 10 के पावर n से गुणा किया जाए तो दशमलव भिन्न का दशमलव n दाहिनी ओर चला जाता है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे अभी एग्जाम्पल देखिए, अभी आपको क्लियर हो जाएगा एकदम। एग्जाम्पल क्या कह रहा है दोस्तों, एग्जाम्पल कह रहा है अगर जो हम 10 के पावर वन यानी कि 10 के पावर वन का मतलब 10 से या 100 से, 10 के पावर दो मतलब 100 से, 10 के पावर तीन मतलब 1000, 10 के पावर चार मतलब यानी कि 10,000 से किसी भी संख्या से गुणा जब करेंगे तो जितना जीरो रहेगा उतना और दाहिनी ओर दशमलव खिसक जाएगा। कहने का मतलब ये है। देखिएगा ये सात दशमलव दो नौ चार क्या है दोस्तों, सात दशमलव दो नौ चार में अगर जो हम 10 से गुणा करें तो क्या होगा दोस्तों, ये जो दशमलव आप यहाँ पे दिख रहे हैं ना, यहाँ पे जो दशमलव दिख रहा है ये क्या हो जाएगा, एक जीरो है ना, गुणे दस है ना, गुणे दस में कितना जीरो है, दस में कितना जीरो है, एक ही जीरो है ना, तो एक अंक आपका ये दाहिनी ओर खिसक जाएगा, यानी ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ये बहत्तर दशमलव नौ चार हो जाएगा अगर जो हम दस से गुणा कर देंगे तो। नेक्स्ट देखिएगा और क्लियर हो जाएगा। अगर जो दोस्तों यही संख्या है सात दशमलव दो नौ चार है, अगर जो इसमें हम सौ से गुणा कर दे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, सौ में कितने जीरो है, दो जीरो है ना, तो ये दशमलव क्या होगा दोस्तों, दो अंक इधर खिसक जाएगा, तो दो अंक खिसक जाएगा तो ये कहाँ हो जाएगा दोस्तों, दो नौ के बाद दशमलव हो जाएगा, यानी कि सात दो नौ दशमलव सात सौ उनतीस दशमलव क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, सात सौ उनतीस दशमलव चार। अगर जो दोस्तों इसी संख्या से हम यही संख्या है सात दशमलव दो नौ चार में एक हजार से गुणा कर दे, सात दशमलव दो नौ चार में एक हजार से गुणा कर दे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ये एक हजार में कितने जीरो हैं, तीन जीरो है ना, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ये तीन अंक इधर खिसक जाएगा, यानी कि चार के बाद दशमलव हो जाएगा। तो चार के बाद दशमलव लगाने का कोई मतलब नहीं है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, सात हजार दो सौ चौरानवे हो जाएगा। यहाँ दशमलव के बाद जीरो जीरो कुछ भी आए तो इसका मतलब कोई नहीं है, ठीक है, यानी कि इसके बाद दशमलव लगाने का कोई महत्व ही नहीं है। तो ये क्या हो जाएगा, सात हजार दो सौ चौरानवे हो जाएगा। अगर जो नेक्स्ट देखिए और थोड़ा सा इससे अगर जो बड़ा हो जाए दोस्तों, सात दशमलव दो नौ चार गुणे दस हजार हो जाए तो क्या करेंगे दोस्तों, इसमें कितना जीरो है दोस्तों, इसमें जीरो है आपके चार, तो इसे हम क्या करेंगे दोस्तों, चार अंक खिसका लेंगे। तो इसमें तो तीन ही अंक दिख रहा है, तो चार अंक के लिए क्या करेंगे, एक जीरो लगा लेंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, या इसका आंसर हो जाएगा बहत्तर हजार नौ सौ चालीस, यानी कि दशमलव यहाँ आ जाएगा, दशमलव यहाँ आने का मतलब कोई नहीं, ठीक है। अगर जो ऐसे दोस्तों होता है, गुणा किया जाता है तो क्या होता है, दशमलव दाहिनी ओर खिसक जाती है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इसे भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इसमें आपका कंफ्यूजन नहीं होगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला क्या है दोस्तों, अगला है आपका दशमलव भिन्न का भाग करना। दशमलव भिन्न का भाग कैसे किया जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही, ठीक है। तो आप इसे ध्यान से देखिएगा। दस जा देखिए क्या कह रहा है, जब हम दशमलव भिन्न का भाग करते हैं तो निम्नलिखित चार स्थितियां बन सकती हैं। चार स्थितियां मतलब चार कंडीशन बनता है दोस्तों। कौन कौन सी चार कंडीशन बन सकता है? पहला कंडीशन क्या कह रहा है, देखिए दशमलव भिन्न का भाग करने में चार कंडीशन बनता है। पहला कंडीशन नंबर वन है, यदि अंश और हर हर में दशमलव, देखिए यदि अंश और हर में दशमलव स्थान की संख्या समान हो तो दशमलव से दशमलव कैंसिल हो जाएगा। कह क्या रहा है देखिएगा एक बार और समझिए, यदि अंश और हर में दशमलव स्थान की संख्या समान हो तो दशमलव से दशमलव कैंसिल हो जाएगा। कहने का मतलब है दोस्तों, एग्जाम्पल देखिएगा यहाँ पे जो पहला कह रहा है एक दशमलव तीन, एक दशमलव तीन तीन बटा दशमलव वन नाइन है, तो दशमलव के बाद क्या है दोस्तों, यहाँ पे देखेंगे दशमलव के बाद क्या है दोस्तों, दो अंक है। इधर भी देखेंगे दशमलव के बाद क्या है दोस्तों, दो अंक है। तो दो अंक जब दशमलव के बाद है, ऊपर भी नीचे भी जब समान है ना, समान अंकों पे दशमलव लगी है ना दोस्तों, जब समान स्थान पे लगी है यानी कि स्थान क्या है, समान है, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ये दशमलव से ये दशमलव क्या हो जाएगा, दोनों ये दशमलव से दशमलव कैंसिल हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, एक सौ तैंतीस बटा नौ हो जाएगा, एक सौ तैंतीस बटा उन्नीस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक सौ तैंतीस बटा उन्नीस। देखिएगा समझिएगा, जब दोस्तों दशमलव क्या है दोस्तों, यहाँ पे देखिए पहले इस चीज समझ लीजिए, यदि अंश यदि अंश और हर में दशमलव स्थान की संख्या समान हो तो दशमलव से दशमलव कैंसिल हो जाएगा। कहने का मतलब है दोस्तों ये क्या है दोस्तों, दशमलव के बाद क्या है, तीन तीन है यानी दो अंक है, यहाँ दशमलव के बाद क्या है, एक नौ है, दो अंक है, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ये दोनों दशमलव से दशमलव कैंसिल हो जाएगा। कहने का मतलब है दोस्तों एक दशमलव तीन तीन बटा दशमलव एक नौ है। अगर जो दोस्तों हम ऊपर नीचे दोनों में सौ से गुणा कर दे, दोनों में सौ से गुणा कर दे तो क्या हो जाएगा, ये दशमलव अभी जो ऊपर वाला चीज बताया आपको, ये दशमलव इधर आ जाएगा, ये वाला दशमलव इधर आ जाएगा, तो भी क्या हो जाएगा दोस्तों, कैंसिल हो जाएगा। सौ से हम गुणा करें या कैंसिल कर ले, ऊपर नीचे सौ से गुणा करें या कैंसिल कर ले, बात एक ही हो गया, ठीक है। तो इसे हम मान लेते हैं दोस्तों क्या हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, एक सौ तैंतीस बटा उन्नीस। अब उन्नीस सत्ते क्या होता है दोस्तों, एक सौ तैंतीस, तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, सात हो जाएगा। हम इसको जब कैंसिल करेंगे दोस्तों, ये जब भाग करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा सात। नेक्स्ट देखिएगा दूसरा एग्जाम्पल और भी आपका क्लियर हो जाएगा। दस दशमलव दो है बटा एक दशमलव सात, इसमें भी क्या है, दशमलव के बाद एक अंक है, इसमें भी दशमलव के बाद एक अंक है, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ये भी दशमलव से ये भी दशमलव कैंसिल हो जाएगा। तो हम इसे लिख क्या सकते हैं, एक सौ दो बटा सत्रह। अब सत्रह से भाग करेंगे, सत्रह छक्के एक सौ दो होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, छः हो जाएगा। यानी कि दस दशमलव दो को बटा एक, दस दशमलव दो को एक दशमलव सात से भाग करेंगे तो कितने बार में जाएगा दोस्तों, छह बार में, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा तीसरा है, तीसरा है कंडीशन नंबर फर्स्ट का ही है, दशमलव जीरो जीरो तीन पाँच, दशमलव जीरो जीरो तीन पाँच बटा दशमलव जीरो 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 सात।
अब इसको भी हमें क्या करना है दोस्तों, कैंसिल कर लेंगे। कैसे करेंगे, यहाँ पे भी देखेंगे दोस्तों दशमलव के बाद क्या है, चार अंक है। यहाँ पे भी देखेंगे दोस्तों दशमलव के बाद क्या है, चार अंक है। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ये दशमलव से दशमलव कैंसिल हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, सात पच्चे पैंतीस। यहाँ पे ये नहीं सोचेंगे कि ये जीरो जीरो कैंसिल होगा, ऐसे कुछ नहीं, यानी जीरो सेवन का मतलब आगे किसी संख्या के जीरो लगाने से कोई मतलब नहीं होता है। अगर जो ये आपको इसको कह दे दस रुपये है, ये दस रुपये है, अब इसके आगे कोई जीरो जीरो लगा दे, दशमलव तो नहीं लगा ना, जीरो लगा है, जीरो का मतलब कोई नहीं, ये दस रुपये ही है, ठीक है, ये चीज समझिएगा। अगर जो यहाँ दशमलव लगा दे तो, तो महत्व है इसका, ठीक है, लेकिन दशमलव नहीं लगा है तो इसलिए दोस्तों ये क्या हो जाएगा, दशमलव से दशमलव कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। ये जीरो से आपका दो जीरो यहाँ तक कैंसिल हो गया, दशमलव इसके आगे किसी संख्या के जीरो लगने से कोई महत्व नहीं होता है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, पैंतीस बटा सात हो जाएगा। तो पैंतीस को जब सात से भाग करेंगे तो कितने बार में जाएगा, पांच बार में, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी दोस्तों, पांच आ जाएगा, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप दशमलव भिन्न का ये कंडीशन फर्स्ट आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट देखिएगा कंडीशन क्या है दोस्तों, नेक्स्ट है आपका कंडीशन सेकंड। कंडीशन सेकंड क्या कह रहा है दोस्तों, कंडीशन सेकंड को पढ़िए, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी है। कंडीशन सेकंड कह रहा है यदि अंश में दशमलव न हो और हर में दशमलव हो तो हर का दशमलव हटाकर अंश में उतने ही शून्य बढ़ा देंगे जितने अंक पर हर में दशमलव है, ठीक है, समझिएगा, एग्जाम्पल देख लीजिए, ठीक है। ये चीज जब नहीं समझ में आए तो एग्जाम्पल देखिए। एग्जाम्पल क्या कह रहा है दोस्तों, यदि अंश में इसमें क्या है दोस्तों, अंश में दशमलव है नहीं है, हर में है ना, हर में है, तो जब हर में दोस्तों दशमलव रहता है तो हम क्या करेंगे, इसको हर में देखेंगे कितने अंक दस के पहले दशमलव है, तो यानी कि तीन अंक के पहले है ना, तो हम क्या करेंगे, इस दशमलव को हटा के ऊपर तीन जीरो बढ़ा लेंगे। कहने का मतलब इसका दोस्तों ना यही है, ठीक है। क्या है, क्या रहा है यहाँ पे देख लीजिए, यदि अंश में दशमलव न हो और हर में दशमलव हो तो हर का दशमलव हटाकर अंश में उतने ही शून्य बढ़ा देंगे जितने अंक पर हर में दशमलव है। अब ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। तो ये क्या लिखा है दोस्तों, ये लिखा है पैंतीस बटा दशमलव जीरो जीरो पाँच, ये चीज़ है। तो इसे हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखेंगे दशमलव है ना, दशमलव के बाद कितने यहाँ पे है संख्या, तीन है ना, तो हम इसको क्या करेंगे, ये दशमलव हटा देंगे, ये दशमलव हटा के हम उतना ही क्या करेंगे, जीरो ऊपर बढ़ा लेंगे। तो यानी पैंतीस के बाद क्या करेंगे, तीन जीरो बढ़ा लेंगे और बटा में क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। अब इसे हम क्या कर लेंगे, कटा लेंगे। तो ये कट, जब कटाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, पाँच सत्ते पैंतीस, ये हो जाएगा सात हजार। जब इसे कैंसिल करेंगे तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, सात हजार आ जाएगी। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इसे भी अच्छे से समझ गए होंगे। नेक्स्ट देखिए सेकंड वाला क्या कह रहा है, सेकंड वाला भी इंपॉर्टेंट है।
है, ये है इक्यावन बटा दशमलव एक सात है ना। इसे क्या करेंगे, दशमलव के बाद क्या है दोस्तों, दो अंक है, तो ये क्या करेंगे हम दशमलव इसको हटा के दो जीरो ऊपर बढ़ा लेंगे, बस यही करना है। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, इक्यावन सौ बटा सत्रह हो जाएगा। अब इसे आप क्या करेंगे, कैंसिल कर लेंगे, सत्रह तिया इक्यावन यानी कि तीन सौ, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी दोस्तों, तीन सौ आ जाएगी। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इसे भी अच्छे से समझ गए होंगे। नेक्स्ट देखिए तीसरा है, तीसरा क्या कह रहा है, तीसरा ये कह रहा है बारह बटा दशमलव तीन, और दशमलव के बाद कितना अंक है दोस्तों, एक अंक है, तो इस दशमलव को हटा के हम ऊपर एक जीरो बढ़ा लेंगे, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा एक सौ बीस बटा तीन। एक सौ बीस को हम क्या करेंगे, तीन से भाग करेंगे तो तीन चौको बारह यानी चालीस। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, चालीस हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप कंडीशन नंबर दो भी अच्छे से समझ गए होंगे। कंडीशन नंबर दो क्या था दोस्तों, यदि अंश में दशमलव ना हो और हर में दशमलव हो तो क्या करेंगे दोस्तों, हर का दशमलव हटा के उतना ही अंक क्या करेंगे दोस्तों, उतना ही जीरो हम ऊपर लगा देंगे जितने अंक पे दोस्तों नीचे हर में दशमलव रहता है, ठीक है। तो ये चीजें भी दोस्तों आप अच्छे से समझ गए होंगे और इस टाइप के दोस्तों आपके पेपर में आएगा तो आप अच्छे से आप सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट देखिए दोस्तों कंडीशन नंबर थ्री, ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा टाइम तो आपको लग रहा होगा लेकिन इसमें दोस्तों आप बोर ना होइएगा, ठीक है। ये लाइफ में दोस्तों आपके काम आएगी, जीवन भर आपके साथ रहेगा दोस्तों, आपको कभी भी कंफ्यूजन इस बात की नहीं होगी दोस्तों कि दशमलव को कैसे काटा जाता है, दशमलव का भाग कैसे किया जाता है, दशमलव का गुणा कैसे किया जाता है। अगर दोस्तों आपको थोड़ी सी बोरिंग हो रही हो तो कुछ देर रोक के लीजिए वीडियो को और रेस्ट ले लीजिए, लेकिन दोस्तों आप इसको पढ़िए, ठीक है। ये चीज़ जब आप जानते रहेंगे दोस्तों तो आपके पूरी लाइफ तक काम आएगी, ठीक है। ये चीज़ें कोई आपको बताता नहीं है, इतने अच्छे से कोई नहीं बताएगा, ठीक है। मैं समझता हूं दोस्तों कि आप अच्छे से इन सारी चीज़ों को सीख लीजिए ताकि आपको फिर कभी ऐसी चीज़ें जरूरत ना पड़े। और आपसे दोस्तों संबंधित कोई भी स्टूडेंट हो जो बेसिक चीज़ें नहीं जानता हो, मैथ्स में प्रॉब्लम हो, तो उन्हें भी दोस्तों ये सारी चीज़ें बताइए कि यहाँ पे दोस्तों बेसिक चीज़ें बताई जाती है और अच्छे से समझाई जाती है, ठीक है। तो उन्हें भी जुड़ने को कहिए, ताकि दोस्तों मेरा प्रयास यही है कि सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाए और आप भी दोस्तों मैथ में एकदम काबिल हो जाए दोस्तों, आप भी प्रश्नों को सेकंडों में सॉल्व करें। देखिए दोस्तों कंडीशन थर्ड, कंडीशन थर्ड क्या कह रहा है दोस्तों, इंपॉर्टेंट ये भी है। देखिए यदि अंश में दशमलव हो और हर में दशमलव न हो तो अंश में दशमलव न मानते हुए साधारण भाग देते हैं, फिर भागफल में उतने ही अंक पर दशमलव लगा देंगे जितने की अंश में दशमलव था। देखिए एग्जाम्पल देखेंगे तो अभी क्लियर हो जाएगा क्या क्या रहा है दोस्तों। यहाँ पे देखिए दशमलव फाइव वन क्या है दोस्तों, दशमलव फाइव वन बटा क्या है सत्रह है ना। हम इसको क्या करेंगे दोस्तों, जब अंश में दशमलव होगा और हर में दशमलव नहीं होगा तो हम मान लेंगे दोस्तों यहाँ पे ये दशमलव नहीं है। क्या यहाँ पे दशमलव हम मान मान लेंगे कि यहाँ दशमलव नहीं है, तो क्या करेंगे साधारण हम भाग दे देंगे, यानी कि सत्रह तिया इक्यावन हो जाएगा। अब कितने अंक के पहले दोस्तों ये दशमलव था, दशमलव के बाद कितना अंक, दो अंक ना, तो इसमें भी हम इसको क्या लिखेंगे, तीन बार गया ना तो इसे भी हम दो करेंगे तो दशमलव जीरो थ्री इसका आंसर हो जाएगा। समझिएगा, यहाँ पे एक बार और समझिए, आप समझ गए होंगे। यदि अंश में दशमलव हो और हर में दशमलव न हो तो अंश में दशमलव न मानते हुए साधारण भाग देते हैं, फिर भागफल में उतने ही अंक पर दशमलव लगा देंगे जितने की अंश में दशमलव था। ठीक है, यानी कि भागफल ये जो आया कितने अंक पे दोस्तों है, दशमलव के बाद दो अंक है, तो इसमें भी दशमलव के बाद हम क्या करेंगे, दो अंक करेंगे। ठीक है, यानी कि तीन के पहले एक जीरो। तो इसे हम क्या करेंगे दोस्तों, इसे हम मान लेंगे कि यहाँ पे ये दशमलव नहीं है, तो सत्रह तिया इक्यावन हो जाएगा। अब क्या करेंगे, अब यहाँ पे कहा है ना, मानते हुए साधारण भाग देते हैं, फिर भागफल में उतने ही अंक पर दशमलव लगा देंगे जितने अंश में दशमलव था। यानी अंश में कितने अंक पे दशमलव, दो अंक पे था ना दशमलव, तो इसमें क्या करेंगे दशमलव जीरो थ्री हो जाएगा। यानी बस इसका थ्री आंसर नहीं होगा, यानी कि जीरो बढ़ा लेंगे, दो अंक पे है तो दो अंक पे इसे भी दशमलव जीरो थ्री इसका आंसर हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इसे अच्छे से समझ रहे होंगे। नेक्स्ट देखिए दूसरा क्या है, दूसरा भी इंपॉर्टेंट है। दूसरा कह रहा है दोस्तों एक दशमलव चार, ये क्या है एक दशमलव एक चार बटा उन्नीस है। ठीक है, बटा उन्नीस है। इसमें भी क्या है दोस्तों, अंश में दशमलव है, हर में नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इस दशमलव को मान लेंगे नहीं है, इस दशमलव को क्या है दोस्तों मान लेंगे नहीं है और भाग दे देंगे। भाग दे देंगे तो क्या हो जाएगा, उन्नीस छक्के एक सौ चौदह होता है। अब देखिएंगे कि दोस्तों दशमलव तो है ना, दशमलव कितने अंक पे है, दोहिने से देखेंगे दाहिने से, तो दो अंक के पे पहले क्या है दशमलव है। तो इसमें भी क्या करेंगे दोस्तों, तो यानी उन्नीस छक्के एक सौ चौदह है, छह के पहले एक जीरो लगा लेंगे और ये हो जाएगा दशमलव जीरो छह। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, दशमलव जीरो छह हो जाएगा। ठीक है, इसको साधारण भाग करेंगे, यानी कि क्या करेंगे उन्नीस छक्के एक सौ चौदह। अब देखिए दोस्तों दशमलव के बाद क्या है, दो अंक है, तो यहाँ पे भी दशमलव के बाद हम दो अंक करने के लिए छह के पहले एक जीरो लगा लेंगे, तो इसका दशमलव जीरो छह आंसर हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट वाला भी इंपॉर्टेंट है, तीसरा। तीसरा क्या कह रहा है, दशमलव zero zero two one by seven. ठीक है, इसे हम क्या करेंगे, इसमें भी मान लेंगे ये चीज नहीं है, तो आप इक्कीस को सात से भाग करेंगे तो कितने बार में जाएगा, तीन बार में जाएगा ना। अब क्या करेंगे, अब दशमलव लगाएंगे। दशमलव कैसे लगाएंगे, ऊपर हम देखेंगे कि दशमलव के बाद कितने अंक है। दशमलव के बाद देखिए दोस्तों चार अंक आपको दिख रहा है, तो इसमें को भी हम चार अंक बनाएंगे, उसके बाद दशमलव पहले लगा लेंगे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दशमलव जीरो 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 थ्री हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इसे भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और कंडीशन नंबर थर्ड भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों condition number four. Condition number four clear हो जाए तो दशमलव भिन्न से रिलेटेड आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, किसी में आप कंफ्यूज नहीं होंगे। देखिए कंडीशन नंबर फोर भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहा है दोस्तों, अंश और हर दोनों जगह पर दशमलव हो लेकिन अंश और हर में दशमलव स्थान समान न हो तो कंडीशन दो और तीन में बदलकर भाग देंगे। कंडीशन दो और तीन में बदल कर भाग देंगे। देखिएगा एग्जाम्पल क्या कह रहा है, कहने का मतलब है दोस्तों अंश और हर में दोनों में दशमलव हो लेकिन क्या है, समान न हो, ठीक है, अलग अलग स्थान पे हो, ठीक है, यानी कि समान जब नहीं होगा तो क्या करेंगे, कंडीशन नंबर दो और तीन में बदल कर भाग देंगे। तो एग्जाम्पल देखिएगा, पहला क्या कह रहा है एग्जाम्पल दोस्तों, दशमलव फाइव वन बाई दशमलव जीरो जीरो वन सेवन। अब इसे हम कैसे करेंगे दोस्तों, इसे हम क्या करेंगे दोस्तों, आप देखिए यहाँ पे दशमलव फाइव वन है और बटा में क्या है दोस्तों, दशमलव जीरो जीरो एक सात है। इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे, ये दशमलव है ना, इसे हम क्या करेंगे, दो अंक इधर खसका देंगे और ये दशमलव है इसको भी दो अंक हम इधर खिसका देंगे, ठीक है। दोनों में क्या करें, दोनों में मान लीजिए ऊपर नीचे सौ से आप क्या गुणा कर देंगे, दोनों में सौ से ऊपर नीचे गुणा करेंगे, मान में कोई परिवर्तन नहीं पड़ेगा, लेकिन इसे क्या करेंगे, दो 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 अंक खिसका देंगे, यानी ऊपर वाला क्या हो जाएगा दोस्तों, दोस्तों फिफ्टी वन हो जाएगा, क्या हो जाएगा फिफ्टी वन, और ये क्या हो जाएगा दशमलव एक सात, ये क्या हो जाएगा दशमलव एक सात। अब क्या करेंगे, कंडीशन नंबर आपका थर्ड बोला था ना, क्या बोला था कंडीशन नंबर थर्ड वाला, यानी कि आपका वो बोला था कंडीशन नंबर आपका थर्ड नहीं टू आपका वो वाला बोला था, सेकंड वाला। सेकंड वाला क्या कह रहा था कि हर में दशमलव हो तो क्या करते हैं, उतने अंक हम ऊपर जीरो बढ़ा देते हैं, इसको दशमलव काट देंगे और दो दशमलव के बाद दो अंक है तो दो जीरो ऊपर बढ़ा लेंगे, यानी कि ये क्या हो जाएगा इक्यावन सौ हो जाएगा और ये सत्रह तिया इक्यावन हो जाएगा तीन सौ। इसका आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, इसे सॉल्व करने पे तीन सौ आ जाएगा। समझिएगा कैसे हुआ, इस दशमलव को क्या करेंगे, इधर घसका लेंगे दो अंक, इसे भी क्या करेंगे दो अंक, तो इक्यावन बटा क्या हो जाएगा दोस्तों दशमलव वन सेवन। तो ये क्या हो जाएगा, हम इस दशमलव को कैंसिल करके ऊपर क्या करेंगे, दशमलव के बाद दो अंक है तो दो जीरो बढ़ा लेते हैं, यानी कि इक्यावन बटा सत्रह हो जाएगा और ये सत्रह से कैंसिल हो जाएगा, सत्रह तीन इक्यावन यानी तीन सौ। इसका आंसर क्या हो जाएगा तीन सौ हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इसे भी अच्छे से समझ गए होंगे। नेक्स्ट देखिए दूसरा एग्जाम्पल देखिए और क्लियर हो जाएगा। दूसरा एग्जाम्पल कह रहा है दशमलव दो आठ बटा दशमलव zero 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 seven है ना, तो इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें भी क्या है दशमलव की संख्या आपस में मतलब एक स्थान पे नहीं है, ये नहीं है कि दो दो अंक के करीब है। इसमें नीचे वाले में देखेंगे यानी कि दशमलव के बाद क्या है पांच अंक है, ऊपर है दशमलव के बाद दो अंक, तो ये क्या है असमान टाइप का है। तो इसे भी क्या करेंगे दोस्तों, हम दशमलव क्या करेंगे, दशमलव ये है इसको भी हम इधर दो अंक खिसका लेंगे, ये क्या हो जाएगा अट्ठाईस हो जाएगा, इसे भी दो अंक घटा लेंगे तो यह क्या हो जाएगा इधर खिसका लेंगे तो यहाँ हो जाएगा, यानी कि अट्ठाईस बटा ये क्या हो जाएगा जीरो जीरो, ये जीरो जीरो हो जाएगा, उसके बाद दशमलव जीरो जीरो सेवन हो जाएगा, ये चीज समझिएगा। उसके बाद दोस्तों क्या करेंगे, कंडीशन नंबर आपका टू क्या कह रहा था, दस, नीचे दशमलव है उसे हम क्या करेंगे, इसे कैंसिल कर देंगे और दशमलव के बाद कितने अंक है, तीन अंक है, तो तीन हम ऊपर जीरो बढ़ा लेंगे। तो यानी क्या हो जाएगा दोस्तों, अट्ठाईस हजार बटा सात हो जाएगा। और इसको कटा लेंगे तो क्या हो जाएगा, सात चौक अट्ठाईस हो जाएगा, ये चार हजार इसका आंसर हो जाएगा। क्या आ जाएगा आंसर, चार हजार आ जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इसे भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। नेक्स्ट देखिएगा और क्लियर हो जाएगा, थोड़ा अलग टाइप का है ये वाला। कह रहा है दशमलव दशमलव जीरो वन सेवन वन बटा दशमलव वन नाइन। इसे क्या करेंगे दोस्तों, इसे भी हम वही करेंगे। नीचे यहाँ पे देखेंगे दो अंक है तो यहाँ पे दशमलव इसको खिसका लेंगे तो यहाँ पे उन्नीस हो जाएगा और इसे क्या करेंगे, ऊपर भी दो अंक खिसका लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक के बाद दशमलव हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा ऊपर वाला यहाँ पे दशमलव लग जाएगा तो एक दशमलव सात एक हो जाएगा और ये बटा क्या हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा। तो ये क्या है दोस्तों, ऊपर वाला, यानी कंडीशन नंबर थ्री में ये चला गया है। कंडीशन नंबर थ्री मतलब ऊपर दशमलव हो तो हम क्या करते हैं दोस्तों, नॉर्मल भाग देते हैं, दशमलव न मानते हुए हम भाग करेंगे। तो ये एक सौ इकहत्तर है, उन्नीस नवा एक सौ इकहत्तर होता है और दशमलव के बाद क्या है, दो अंक है, यानी कि दो अंक के पहले दशमलव है, तो इधर भी हम क्या करेंगे, दो अंक के पहले दशमलव लगा देंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दशमलव जीरो नाइन हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप कंडीशन इसे भी फोर का ये थर्ड ऑप्शन नंबर जो आपका है एग्जाम्पल, इसे भी आप अच्छे से समझ गए होंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए दोस्तों और क्लियर हो जाएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी एग्जाम्पल है। देखिए एग्जाम्पल क्या कह रहा है, दशमलव जीरो फोर फाइव, दशमलव जीरो फोर फाइव बटा दशमलव नौ, ठीक है। इसे हम क्या करेंगे दोस्तों, इसे भी वैसे ही करेंगे। यहाँ पे दशमलव यहाँ है तो इसको हम क्या करेंगे, खसका लेंगे, यानी कि ये नौ बना लेंगे, ये दशमलव यहाँ है तो इसे भी एक अंक इधर खिसका लेंगे, दाहिने खिसका लेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा तो शून्य दशमलव चार पाँच, ये बटा क्या हो जाएगा नौ। इसमें भी क्या है दोस्तों, ऊपर दशमलव है, जब ऊपर दशमलव होता है तो हम दशमलव न मानते हुए क्या करेंगे, भाग करेंगे। पैंतालीस में दोस्तों नौ से भाग करेंगे तो क्या हो जाएगा, नौ पच्चे पैंतालीस होता है। अब देखेंगे कि दशमलव के बाद कितना अंक है, यानी कितना अंक पहले दशमलव है, दो अंक के पहले दशमलव है, तो इसमें भी क्या करेंगे, एक जीरो बढ़ा लेंगे, ये हो जाएगा, यानी कि दशमलव जीरो पांच इसका आंसर हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप दशमलव को को दशमलव भिन्न क्या होता है ये चीज समझ गए, दशमलव भिन्न की तुलना करना सीख गए, दशमलव भिन्न का जोड़ घटाना गुणा भाग अच्छे से सीख गए होंगे। तो दोस्तों यहाँ पे समझिए बेसिक आपका लगभग लगभग कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। अब नेक्स्ट पार्ट से दोस्तों मैं आपको पढ़ाऊंगा परसेंटेज, यानी कि पहले अरिथमेटिक पढ़ाऊंगा, उसके बाद दोस्तों advance maths पढ़ाऊंगा। और अरिथमेटिक में बता दूं दोस्तों परसेंटेज पढ़ाऊंगा, और परसेंटेज भी दोस्तों आपको बेसिक से पढ़ाऊंगा और हाई लेवल तक पढ़ाऊंगा। जहां पे दोस्तों बेसिक चीजें आपको पढ़ाऊंगा आएंगी, वहां पे जहां पे आपको कठिनाई होगी वहां पे मैं बेसिक से समझाऊंगा, ताकि आपको वहां पे भी थोड़ी सी भी प्रॉब्लम ना हो और आप दोस्तों यहाँ परसेंटेज भी बहुत अच्छे तरीके से सीखेंगे, ठीक है। यानी कि आप जो आपका अरिथमेटिक होगा बहुत जल्द वो भी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्या होगा, आपका advance maths, ठीक है। तो अरिथमेटिक में हम परसेंटेज स्टार्ट करेंगे, तो उसके लिए दोस्तों नेक्स्ट पार्ट में आप हमसे जरूर जुड़े रहेंगे। और क्या बता दूं दोस्तों, अगर आपको ये सब सारी चीज़ें बेसिक चीज़ें अच्छी लगी हैं तो इस वीडियो को दोस्तों आप लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के पास, फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, जितने भी दोस्तों आपके पास स्टडी ग्रुप हो, शेयर कर दीजिए उस ग्रुप में, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नीचे रेड कलर का दोस्तों सब्सक्राइब लिखा होगा दोस्तों, आप वहां पर क्लिक करके चैनल के साथ जुड़ जाइए और बगल में दोस्तों नोटिफिकेशन बेल आइकन का सिंबल बनता है, उसे प्रेस करके दोस्तों ऑन कर लीजिए ताकि आपको डेली सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले। और नेक्स्ट पार्ट से हम क्या पढ़ेंगे दोस्तों, परसेंटेज। तो मिलते हैं दोस्तों अगले पार्ट में परसेंटेज के साथ, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।